तो आज किसी पंद्रह में से दो लोगों को मिलने वाला है आईफोन 256 जीबी वाला आईफोन 15 प्रो मैक्स और ये आता है टाइटेनियम कलर में, जो कि मैंने अभी आपको दिखाया भी था। ये आप देख सकते हो कितना ज्यादा सुंदर है। हेलो फ्रेंड्स, तो एक बार जो आप लोगों को दोबारा से बहुत बहुत welcome है। आपको तो याद होगा आज से दो हफ्ते पहले जो हमने एक अल्टीमेट toy collection बनाया था, उसमें हमने एक सरप्राइज गिव अवे किया था, जिसमें से किसी एक को मिला था आईफोन 14 प्रो। लेकिन इस बार जो है, और सबसे अच्छी चीज पता क्या होने वाली है कि आज के इस सरप्राइज में दस नहीं बल्कि पंद्रह लोगों को दिया जाएगा शाउट आउट, और उसमें से किसी एक को नहीं बल्कि दो लोगों को मिलेगा ये आईफोन 15 प्रो मैक्स 256 जीबी वाला, यानी कि दो सौ छप्पन जीबी वाला, जो कि नेचुरल टाइटेनियम कलर में आता है, जो कुछ इस तरीके का दिखता है। और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और सबसे अच्छी चीज़ के इसके साथ एक टाइप सी केबल आती है, यानी कि अब आप टाइप सी से चार्जिंग भी कर सकते हो, वो भी किसी भी चार्जर से, जो कि टाइप सी होना चाहिए। तो ये तो हुई गिव अवे की बात, जिसके साथ आपको जब ये मिलेगा तब आप कोई भी वीडियो बना सकते हो, यानी कि आप भी वीडियो क्रिएटर बन सकते हो, क्योंकि इसके साथ एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव आप बड़ी आसानी से लगा सकते हो और फोर के में शूट कर सकते हो। ये काफी ज्यादा अमेजिंग होने वाला है। तो अब हम ये जो स्पाइडर कार है ये हम देखने वाले हैं, तो इसका मैं आपको एक जूम टेस्ट करके दिखाता हूँ। ये देखो, ये कितना ज्यादा अल्ट्रा वाइड इसमें कैमरा मिलता है, ये वन एक्स, ये टू एक्स और ये फाइव एक्स, जो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो और इसके साथ आपको इसमें डायनामिक आइलैंड भी मिलता है। तो आज किसी पंद्रह में से दो लोगों की होने वाले वाक्य में बहुत ही ज्यादा बल्ले बल्ले। तो आज हम देखने वाले एक बहुत ही ज्यादा अल्टीमेट Rc Helicopter, जिसकी बहुत ज्यादा डिमांड है और ये काफी ज्यादा एक्सपेंसिव भी है। अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल कीजिए सब्सक्राइब, बाजू में दिखे बेल आइकन को ताकि आने वाली जितनी हमारी लेटेस्ट वीडियो आप लोग सबसे पहले देख पाएं। और साथ ही में उससे पहले मैं आपको दिखाने वाला हूं ये एक प्लास्टिक के कांच वाली ट्रांसपेरेंट कार, जिसके अंदर एलईडी लाइट चलती है, जो काफी ज्यादा बढ़िया लगती है और साथ ही में बहुत ज्यादा अमेजिंग लगता है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिए। तो ये वाली जो कार है इसके अंदर हमारी डलने वाली है थ्री डबल ए बैटरी, जो काफी ज्यादा इसको तगड़ा बनाई है। इसके अंदर ड्यूअल मोड दे रखे हैं, अगर यहाँ पर ऑन करते तो इसके अंदर म्यूजिक चलता है, और अगर सेकंड वाले पे ऑन करते तो इसके अंदर एलईडी लाइट्स वगैरह हर एक चीज जलने लगती है और ये कार काफी ज्यादा जगमगाने लगती है। तो इसका जो है मैं आपको बता दूं, ये एक फरारी से इंस्पायर है, बट लेकिन इसके अंदर जो इन्होंने ट्रांसपेरेंट कांच दिया, इससे इसको और ज्यादा अच्छा लुक मिलता है। तो अब इसका एक लाइव डेमो होने वाला है, तो आ जाओ मेरे साथ लाइव।
तो हमारी एकदम जो है शोरूम से निकल के असली वाली फरारी कार आ चुकी है और उसके टायर देखो यार, ऐसा लग रहा है जैसे एमआरएफ के अपोलो के कोई कंपनी वाले टायर नहीं होते, एकदम असली वाले। और इसकी स्पीड अभी देखो, ये देखो यार, मतलब इसके नीचे ना सिर्फ जरा सी स्पीड है तब भी, लेकिन ये ना एकदम गोली की तरह भाग रही है। और वाकई में यार ये देखो 360 डिग्री गोल गोल घूम के ना स्पिन कर रही है, मतलब कमाल है यार, कतई बवाल। और अभी तो कुछ नहीं इसको पता भी ना, हम एक बार ना ब्रेकर से भी उतार के देखेंगे। ओ my God, और अपना क्लोजअप देखना कितना सुंदर आएगा। ओए कतई बवाल भाई साहब, गजब है, अंदर आ जाओ। अब देखो यार तुम, मतलब लाल कलर, गुलाबी कलर, हरा कलर और नीला कलर, ओ भाई क्या गोली की तरह जा रही है। <laughs> ओ भाई साहब अंधेरे में तो सही बूस्ट पकड़ रही है, कतई गजब भाई रे।
ओ माय गॉड फ्रेंड्स, ये वाली जो कार है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। और इसका जो रिमोट कंट्रोल है यार, ये देखो इतना क्यूट है, इतना प्यारा बना रखा है इसको, मैं क्या ही बताऊं। इसके अंदर आपकी डलती है पेंसिल सेल वाले जो सेल होते हैं वो वाली बैटरी, जो ट्रिपल ए बैटरी के नाम से जानी जाती है। इससे आगे जाती है, पीछे जाती है, और इससे आप लेफ्ट राइट कर सकते हो। और इसके जो एलॉय व्हील हैं ये आप ये देखो कितने ज़्यादा फ्लेक्सिबल है राइट और लेफ्ट में जाने के लिए, ये तो आपने देख ही लिया होगा। अगर आपको भी ये Rc Car बहुत ज़्यादा पसंद आई हो एलईडी लाइट वाली, तो आपको लिखना अपना नाम, उसके आगे अपनी क्लास लिख देना और उसके आगे आपको लिखना है आरसी एलईडी लाइट कार, ताकि मैं जो आपको ये एलईडी लाइट वाली कार गिव अवे कर सकूँ। इसलिए क्योंकि आज जो है कार का कलेक्शन काफी ज्यादा, जिसमें कि एक फार्मूला वन वाली कार होने वाली है जो पीछे से आग छोड़ते हैं, क्योंकि फायर बूस्टर वाली कार है जो आपने फिल्मों में देखी होगी। और उसी के साथ में एक रोड रोलर भी है जो काफी ज्यादा गजब का होने वाला है। और एक जोमेटो वाली हमारे पास आज है एक बहुत प्यारी स्कूटी, तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। और जब ये आपके पास पहुंच जाएगा तो आप जो इसको इस बॉक्स में रख सकते हो, क्योंकि ये इसी के साथ आता है, जिसके अंदर एक कैरी बैग जैसा भी इन्होंने एक हैंडल दिया गया है। अब इसके बाद बारी आती है हमारे एक बहुत बड़े वाले Rc Helicopter की, और ये पब्लिक डिमांड पे आया क्योंकि थ्री डी कॉम्प्रिहेंसिव वाला साइक्लोन वाला हेलीकॉप्टर है ये, जो कि प्रॉपर मेटल का बना हुआ है और इसका साइज काफी ज्यादा बड़ा है। ये आप देख सकते हो यहां से यहां तक ये आ रहा है, यानी कि इसने तो मेरे सारे टॉयज ढक दिए। और इसी के साथ आपको चार्जर वगैरह देखने के लिए मिलता है, जिससे कि आप इसको चार्ज भी कर सकते हो, वो इसी के बॉक्स में आता है। और ये जो आप देख रहे हो टिप वगैरह, ये बिल्कुल स्टेनलेस स्टील की बनाई गई है। और ये जो पूरी बॉडी है ये प्रॉपर मेटल के, जिसके अंदर तीन मोटर लगी हुई है। एक मोटर ये रही, एक मोटर यहाँ पर है और एक मोटर इसके आगे साइड पे दे रखी है। इसके अंदर की सबसे अच्छी बात क्या है कि जब ये रात में उड़ता है तब भी आपको दिखेगा, क्योंकि यहाँ पर एक लाल कलर की और एक नीले कलर की इन्होंने एलईडी लाइट दे रखी है जो काफी बढ़िया जगमगाती है। और इसके ऊपर ये देख रहे हो हेलीकॉप्टर लिखा है सिग्नेचर स्टाइल में, जो इसको काफी ज्यादा बढ़िया बनाता है। और ये देखो ये पूरा आपके एक हाथ पर आ जाएगा, क्योंकि वाकई में यार ये काफी ज्यादा बड़ा है। और इस पर वार्निंग्स भी लिखी हुई है कि इसको जब ये चलने लगे तो अपना हाथ दूर रखना, क्योंकि इसके जो प्रोपेलर है जिसको हम पंखुड़ी कहते हैं, ये है तो प्लास्टिक की, बट जब चलती है तो ये हाथ पे कट लगा सकती है, तो इसलिए आप दूर ही रहना। और इसका जो रिमोट है वो भी काफी ज्यादा अच्छा है, तो एक लुक मैं आपको इसके रिमोट का दे देता हूं। तो इसका रिमोट आता कुछ इस तरीके के, जिसमें कि एक दो तीन चार पांच छह, यानी कि छह ट्रिपल ए बैटरी लगती है। काफी ज्यादा अच्छा है। और ये जो सिग्नल पकड़ने में भी और भी ज्यादा तगड़ा है, क्योंकि इसकी जो सिग्नल वीकनेस है वो बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। इसके स्ट्रॉन्ग सिग्नल रहेंगे, क्योंकि इसके अंदर एंटीना काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग देखने के लिए मिलता है। ये लेफ्ट राइट करने के लिए इसके अंदर जॉयस्टिक दे रखा है, और ये अप एंड डाउन यानी कि आगे पीछे और दाएं बाएं करने के लिए इसके अंदर सारे आपको सिस्टम देखने के लिए मिलते हैं। और अगर आप चाहो तो इसको मैनुअल की जगह ऑटोमेटिक भी कर सकते हो, जैसे कि अगर आपने लेफ्ट का बटन दबा दिया तो लेफ्ट की तरफ में जाना शुरू कर देगा और राइट दबाओगे तो राइट की तरफ से जाएगा। तो इसलिए इसका जो रिमोट कंट्रोल है वो भी काफी ज्यादा अच्छा है। तो आ जाओ मेरे साथ लाइव, मैं आपको एक लाइव डेमो देने वाला हूँ।
ओ भाई साहब यार ये कितना बड़ा है ये, इसके अंदर देखो भाई साहब लाल लाइट जल रही है, नीली लाइट जल रही है, क्या एलईडी जल रही है भाई साहब। और आगे देखो फ्लैश लाइट, एकदम टॉर्च लाइट है ये, जो कि रात में बहुत ज्यादा जगमगाएगी यार, किसी दिन इसको रात में भी उड़ाएंगे। <laughs> ओए ओ भाई कितना ऊंचा चला गया यार ये। ओ भाई कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है, ओए ओए
माय गॉड, काफी ज्यादा बवाल चीज थी और बहुत ज्यादा अमेजिंग था ये, क्योंकि इसके रिमोट कंट्रोल से तो इसका जो एंटीना है ये काफी ज्यादा इसको सिग्नल दे रहा था, जिसकी वजह से ये और भी ज्यादा ऊंचा उड़ रहा था। और यार वाकई में जब आप इसको अपने हाथ में लोगे ना तब आपको पता चले कि कितना भारी है। ये आधा किलो का नहीं है, लेकिन ये उससे कम भी नहीं है, क्योंकि इसका जो वेट था वो कम से कम 250 से 300 ग्राम इसका वेट था। और बड़े ही आराम से ये किसी भी हैवी चीज से टकरा करके भी वापस से खड़ा हो सकता है, क्योंकि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफी अच्छी है। अगर आपको भी Rc Helicopter पसंद आया हो तो आपको लिखना अपना नाम, उसके क्लास लिख देना और उसके आगे लिख देना Rc Helicopter, ताकि मैं जो आपको ये Rc Helicopter गिव अवे कर सकूं। तो इसको इसकी जगह पर रखने के बाद अब हम आपके लिए लेके आए एक एयर बैटल वाली एयर लॉन्चर gun जो काफी ज्यादा तगड़ी है। ये हमारे कुछ एयरप्लेन्स क्योंकि हमें मिले हैं, इसके अंदर 4 एयरप्लेन्स जो काफी ज्यादा यूनिक होते हैं। और इसके अंदर आपको एक इस तरीके की gun देखने के लिए मिलती है, जिसके साथ आप इसके अंदर अपने एयरप्लेन्स लगा सकते हो। ये देखो मैं आपको एक लगा के दिखाता हूँ। इस तरीके से ये आपको फिट करना होता है। यहाँ पर एक लाइन दे रखी है और उसके बाद आप इसको पीछे करोगे, अब ये पूरा इसके अंदर स्टक हो गया है। और अगर आप चाहो तो बाकी के भी इसके अंदर लगा सकते हो, क्योंकि एक टाइम पर इसके अंदर 3 एयरप्लेन लग सकते हैं। और आगे इसमें कुछ भी नहीं देखा, ये आपको एक ऐसा लगेगा जैसे यूएफओ वाले टाइप की जो गन्स होती है ना, जो एलियंस वगैरह के पास होती है, सेम वैसा ही सिस्टम है ये। और ये इसका ट्रिगर है और ये देखो बैड सीधा एकदम <laughs> उड़ता हुआ जाएगा। ऐसा लगेगा जैसे आप कागज से प्लेन बनाते थे ना, सेम वैसे जाएगा, बट उसका मजा अलग है जो कागज से आप बनाते हो उसको तो भाई बहुत स्पीड में जाती है वो। तो ये वाली जो पर्सनल gun है ये काफी ज्यादा मजेदार होने वाले है। तो इसका तो एक लाइव डेमो लेना ही पड़ेगा। और इसके ऊपर एक एयरप्लेन का सिंबल भी बना हुआ है, अगर आप एयर फाइटर बनना चाहते हैं तो। तो आ जाओ भाई साहब मेरे साथ एक एक हाथ हो जाए, क्योंकि एयर बैटल करने वाले हैं हम लाइव।
तो अब आने वाला है मजा भाई साहब, आज जो है पहली बार एक ऐसी gun यूज करने वाले हम जिसमें कि भाई साहब एयरप्लेन लॉन्च करेंगे हम, यानी कि सीधा कि भाई फूक मार के नहीं उड़ाना, सीधा हम जो है डायरेक्ट उड़ाएंगे वो भी gun से। तो ये देखो भाई पहला एयरप्लेन हमने लोड कर लिया, ये करा दूसरा वाला लोड और ये तीसरा। तो यार कितनी सेक्सी लग रही है यार ये gun सचमुच में भाई साहब, बहुत ही ज्यादा मजेदार लग रही है। और भाई रे ये देखो करा लोड, क्या साउंड है, ओए होए होए, क्या बात है बेटे की जान, मजा आ गया भाई साहब। एक बार और, ओए बाप रे बाप, एक बार इस हाथ से।
<laughs> भाई साहब ये काफी ज्यादा तगड़ी चीज है और ये वाकई में यार काफी ज्यादा बवाल है। और ये पता है ये ना एक कार्डबोर्ड का बना हुआ है, जो एकदम प्लेन कार्डबोर्ड होता है ना, ये वैसा वाला है, ना तो ये कागज का ना ये गत्ते का है, ये एक पॉलीकार्बोनेट से बना गया है जो काफी ज्यादा तगड़ा है। और इसके ऊपर प्लास्टिक लगा रखा है ताकि इसको स्पीड मिले और अगर ये आगे से हिट करता है तो ये मुड़ता नहीं है। ये इसकी चीज मुझे बहुत ज्यादा प्यारी लगी। और साथ ही में इस gun के क्या ही कहने भाई, ये तो वो थी हमारी gun यन्न रासकला माइंडेड दाएं दाएं दाएं। तो ये बहुत ही ज्यादा सुपर थी। अगर आपको भी एयर बैटल करना बहुत ज्यादा पसंद है, आप नॉर्मल बैटल करके थक गए तो आपके लिए ये एयर लॉन्चर gun काफी ज्यादा तगड़ी होने वाली है। तो अगर आपको ये पसंद आए तो आपको सिर्फ अपना नाम लिखना है और उसके आगे आपको लिखना है अपनी क्लास और उसके आगे लिख देना एयरप्लेन गन लॉन्चर, ताकि मैं जो आपको ये वाली gun फ्री में गिव अवे कर सकूं और ये आपके घर तक जरूर पहुंचेगी। तो इसलिए अपना एड्रेस लिखना ना भूलें। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। तो अब बारी आने वाली है हमारी फार्मूला 1 वाली रेसिंग कार की, जो कि पीछे से लिटरली आग छोड़ती है, क्योंकि ये एकदम धुआं जो है ना बिल्कुल असली बनाने वाले। तो ये आरसी स्प्रे कार जिसके अंदर हमें बैटरीज देखने के लिए मिलती है, एक रिमोट कंट्रोल देखने के लिए मिलते हैं, एक मिलती है कार और कुछ मिलते हैं पानी की ड्रॉप वाली एक बॉटल जिससे कि स्प्रे निकलेगा और इसके पीछे निकलती है लाइट, एलईडी लाइट्स। और ये जो आप रोटेटिंग व्हील देख रहे हो इससे आप दाएं बाएं कर सकते हैं, यानी कि लेफ्ट राइट में गाड़ी को काट सकते हैं और इसके अंदर हम अपने ट्रिगर कर सकते हैं अच्छे तरीके से, यानी कि आगे और पीछे की तरफ में गियर इसके अंदर डलते हैं ऑटोमेटिक। और इसके अंदर हमारे डलती है दो डबल ए वाली बैटरी जो इसको काफी ज्यादा स्ट्रांग बना देगी। और ये मैं आपको इसका दिखाने वाला हूं अब एक लुक जो काफी ज्यादा अमेजिंग है। और ये कोई छोटी कार नहीं है, काफी ज्यादा बड़ी है। और इसके टायर देखो यार, ऐसा लग रहा है ना कि कोई एमआरएफ के अपोलो का या फिर मिशलिन वाली जो कार होती है उसके टायर्स हो। और ये भी लेफ्ट राइट प्रॉपर तरीके से करेगी और ये कट के एकदम 360 डिग्री भी घूमती है। इसके अंदर एक छोटा सा ड्राइवर बैठा हुआ है जो फार्मूला वन रेसिंग कार के अंदर आपको जिताने में पूरी कोशिश करेगा। और इसके ऊपर दे रखा आपको ड्रॉपलेट वाला सिस्टम, क्योंकि इसी के अंदर जो है ना आपको वाटर डालना पड़ेगा, पाँच से छह बूंद डाल दो या फिर आप एक चम्मच के आसपास भी डालोगे तब भी ये वर्क करेगा। इसके अंदर थ्री लाइट्स देखने के लिए मिलते हैं आपको एलईडी, और अंदर एक छोटा सा चिमटा मिलता है जो कि स्टीम का काम करेगा, क्योंकि इसी के अंदर से वो भाप जैसा निकलता है जो कि इस कार को रियलिस्टिक लुक देगा। और ये पीछे जो कांच का बना हुआ है ना, इसमें से ये लाल वाला बल्ब, ब्लू वाला बल्ब और एक ग्रीन वाला बल्ब, तीनों मिलकर एक ऐसी लाइट क्रिएट करते हैं जिससे कि एक आर्टिफिशियल यानी कि एक लखनी लाइट से निकलते हैं, जिससे कि आपको ऐसा लगे कि आग निकल रही है, जबकि वो होता सिर्फ एक पानी से बना हुआ स्प्रे है जिसको हम धुआं भी कह सकते हैं। तो इस आरसी स्मोक को देखने के लिए भाई फटाफट से मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक लाइव डेमो।
और पीछे से स्मोक भी निकल रहा है। <laughs> ओ यार कतई बवाल यार, क्या लग रही है यार ये, कितनी ज्यादा जहर लग रही है। ओ भाई इसकी स्पीड देखो, ओ भाई बिल्कुल एकदम ये 360 डिग्री घूम के भागी है। अभी जो है अब हम इसको ना थोड़ी देर में हम इसको लेके जाने वाले हैं इसे रोड से नीचे, फिर देखेंगे कि क्या ये उबड़ खाबड़ में चढ़ के आएगी या नहीं। ओ भाई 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 ये लो भाई, अब मैं इसको लेके जाने वाला हूँ नीचे। ये देखो ओ भाई थोड़े बहुत इसको जो है कठिनाई आ रही है, लेकिन चढ़ गई, क्या बात है, वाह भाई वाह, ये तो भाई मजा आ गया भाई, सोने पे सुहागा हो गया कसम से, कतई जहर भाई रे।
<laughs> ये वाला जो बटन है 27 मेगाहर्ट्ज का, सिर्फ इसको दबाओ और ये स्प्रे हो जाती है, क्योंकि इसके जो पीछे का आरसी स्मोक कार है ये लिटरली एकदम आपको फास्ट एंड फ्यूरियस जैसी याद दिलाएगी। और अगर आप भी फार्मूला वन रेसिंग कार देखना चाहते हो और अगर आपने देख रखी है तो अब बारी है इसको खेलने की। तो अपना सिर्फ क्लास नंबर याद रखना, एड्रेस याद रखना, अपना नाम लिखो, उसके आगे लिख देना RC formula one racing car, ताकि मैं जो आपको इसको गिव अवे कर सकूँ। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक स्टेनलेस स्टील वाला Geometry Box, क्योंकि मैंने सुना है कि आप लोग अपने Geometry Box खो देते हो या तोड़ देते हो, लेकिन ये वाला नहीं टूटने वाला। तो चलो मैं आपको ट्रैवल बस वाला दिखाता हूं। तो ये आ गया हमारा एक pencil box, जिसको कि पेंसिल केस के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर दो छोटे छोटे आपको यूनिकॉर्न देखने वाले, बड़े क्यूट से, एक इस तरफ और एक उस तरफ। इसमें कैट भी है, बियर भी है और काफी ज्यादा प्यारे प्यारे इसके अंदर रैबिट भी देखने के लिए मिलते हैं। और ये एक ट्रैवल बस है और ये सारा का सारा आप देख रहे हो ये व्हील है, मतलब जब आपका खेलने का मन करे तो आप इसको बस बना के खेल सकते हो। अटैची की तरह इसको पकड़ के आप चल सकते हो, आपको बैग में भी रखने की जरूरत नहीं है, आप अपने स्कूल तक अपनी क्लास तक इसको पकड़ के इस तरीके से जा सकते हो।
प्लस में इसके लिए आपको एक मिलने वाला है इसके साथ एक बहुत प्यारा सा लॉक। अब जो मैं आपको इसको खोल के दिखाता हूँ तो ये खुल जा सिम सिम, इसके अंदर आपको टेबल देखने के लिए मिलते हैं। अगर आप कभी भी भूल जाओ कि थ्री फाइव से कितना होता है तो आप यहाँ से देख के बता सकते हो कि थ्री फाइव से फिफ्टीन होता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आपको वन से लेकर नाइन तक इसके अंदर टेबल मिलेंगे। प्लस में आप इसमें स्केल रखो या डी रखो या आप अपना इसके अंदर प्रकार रख सकते हो कंपास, तो आपकी काफ़ी सारी चीज़ आ सकती हैं, आपके पैसे भी आ जाएंगे। और इसके अंदर इस वाली साइड में बहुत ज़्यादा स्पेस मिलता है, जिसमें कि आप ये देख सकते हो मैंने इसके अंदर काफ़ी सारे कलर रखे हैं, आप भी इसके अंदर अपने कलर रख सकते हो। प्लस में इसमें इतना स्पेस बचेगा कि आप एक्स्ट्रा अपना पेंटिंग का ब्रश, अपनी पेंसिल, आप अपने शार्पनर, इरेजर, हर एक चीज़ रख सकते हो। और ये वापस से आप इसको ऐसे लॉक भी कर सकते हो क्योंकि ये एकदम मजबूत वाला लॉक है। ये देखो ये बिल्कुल भी कहीं भी नहीं जाएगा और जब आपका खेलने का मन करे तो इसको बस बना के खेल भी सकते हो। तो अगर आपको Geometry Box बहुत ज़्यादा पसंद आया तो आपको लिखना अपना नाम, उसके आगे Geometry Box लिख देना, ताकि मैं जब आपको मेटल वाला Geometry Box गिव अवे कर सकूँ। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। और अब हम देखने वाले हैं laser pointer, जो कि इसके डब्बे में आता है, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा प्यारा बॉक्स है। और ये एक मैग्नेटिक वाला बॉक्स है, तो ये कुछ इस तरीके से खुलता है। और ये आप ये देख सकते हो, एक बार मैंने गलती से खोला था तो ये यहाँ से फट गया था क्योंकि मुझे पता नहीं था कि इसके अंदर एक मैग्नेट की टिप लगी हुई है। और ये जो बॉक्स है मुझे तो प्यारा लगा ही, साथ में मुझे इसके साथ एक इंटरेस्टिंग चीज और क्या अच्छी लगी वो ये कि इसके साथ आपको एक चार्जर मिलता है जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चार्ज करता है। और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर आपको ना बाहर से कोई सेल लेने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इसके अंदर खुद ही मिलने वाला है आपको एक 3.7 वोल्ट का एक बड़ा वाला सेल। ये नॉर्मल वाला सेल नहीं है, ये एक हार्ड वाला सेल है जो कि डबल ए बैटरी से थोड़ा ऊपर होता है। और जब आपका ये कभी भी खत्म हो जाए, आपका laser pointer अच्छे से वर्क ना करे, तो बस इसको इस तरीके से नीचे करना और इसको चार्जिंग में लगा देना। तो आप ये देख सकते हो यहाँ पर एक हरी लाइट जल रही है। जब आपका सेल डाउन हो जाएगा तो आपका रेड दिखाएगा, तब आप चार्ज करोगे और ये पूरा चार्ज हो जाएगा फुल चार्जिंग के लिए, ये आपको ग्रीन दिखाने लगेगा। तो ऑलरेडी मैंने इसको काफ़ी ज़्यादा चार्ज कर रखा है तो इसलिए मेरे को ऑलरेडी ग्रीन दिखा रहा है। तो अब आप समझ गए होंगे कि चार्जिंग का कैसे यूज़ करना है। आपको कोई टेंशन ही नहीं लेनी, सिर्फ इसमें लगाओ और अपना सेल चार्ज कर लो। ये आपको देखने के लिए मिलता है laser pointer. ध्यान रखिएगा ये लेजर लाइट नहीं है, क्योंकि लेजर लाइट जो होती है वो थोड़ी पास के लिए होती है। ये laser pointer जो काफ़ी ज़्यादा दूर जाता है और ये क्लेम करते हैं कि ये पाँच किलोमीटर तक इनका दूर जा सकता है। इस बैटरी को हम इसके अंदर इस तरीके से डालते हैं और उसके बाद इसको लगाना है। और अब मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ, इसके अंदर एक चाइल्ड लॉक भी मिलता है। तो आप जो है इसके अंदर इस की को जब डालोगे तो आप इसको ग्रीन की तरफ ऑन कर देना। इससे क्या होगा कि ये जो है बटन जैसे दबाओगे तो इसके अंदर ग्रीन लाइट निकलेगी, यानी कि ये ऑन हो जाएगा। और अगर रेड की तरफ रखोगे तो इसको चाहे जितना मर्जी बटन दबा लो, बच्चे इसको नहीं चला पाएंगे। देखो जैसे कि अब मैं कर रहा हूँ तो इसमें से नहीं निकल रहा है। अब हम करने वाले लाइट्स ऑफ ताकि हम इसका जो है एंजॉय ले सके और इसका बहुत ज़्यादा आनंद आने वाला। तो आ जाओ मेरे साथ लाइट।
दीवार पर देखो भाई एक बार कोई डिजाइन देखो यार, ऐसे लग रहा है किसी ने ना भाई हीरे लगा दिए हों, क्योंकि एक्चुअल में भाई ऐसे ही होते हैं हीरे एकदम भाई, वही शेप है वही आकार है और आकृतियां देखो भाई रे। स्पाइडरमैन स्पाइडरमैन तूने चुराया मेरे दिल का चैन। भाई देसी स्पाइडरमैन का आप गाना बजा सकते हो क्योंकि एकदम डिस्को वाली लाइट जल रही है। और ये लेजर देखो भाई साहब, मतलब क्या बवाल चीज है। ओ my God भाई ये देखो मैंने कैमरा जूम कर दिया, पिक्चर फट चुकी है <laughs> लेकिन कितनी दूर तक जा रही है। ओए भाई साहब ये देख रहे हो, पता नहीं किसके घर पे टकरा रही है, क्या टकरा रही है, बल्ब से भी टकरा गई ओ माइंड ब्लोइंग यार, ये वाकई में बहुत अच्छी है। और आसमान में देखते हैं एक बार, भाई आसमान में नहीं पता चल रहा कि एक किलोमीटर जा रही है पाँच किलोमीटर जा रही है, क्योंकि आसमान बहुत ऊंचा होता है, लेकिन वाकई में बहुत खतरनाक है ये।
<laughs> थाना बड़ा कमाल का। और ये जो आगे जो ग्लास लगा हुआ है इसको जब आप खोल दोगे तो आप इसकी लेजर के अलग अलग पैटर्न भी देख सकते हो, डिजाइन देख सकते हो, और डीजे वाली लाइट्स इसके अंदर काफी अच्छी निकलती है। तो अगर दिवाली आ रही है, आपकी लड़ियाँ खराब हो गई तो डोंट वरी, आपको नई लड़ी लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि ये laser pointer आपका डीजे वाला काम करेगा और इसके अंदर से अलग अलग लाइट्स के पैटर्न भी निकलेंगे। तो अगर आपको laser pointer काफी ज्यादा अच्छा लगा हो तो आपको अपना नाम लिखना है, उसके आगे क्लास लिख देना, उसके आगे लिख देना laser pointer. याद रहे लेजर लाइट मत लिखना क्योंकि ये laser pointer है, तो laser pointer लिखना ताकि मैं आपको भी ये दूर जाने वाला laser pointer गिव अवे कर सकूं। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। तो अब मैं आपको दिखाने वाला हूं कुछ हमारी विंटेज कार जो कि प्रॉपर मेटल की बनी हुई है, और ये एक अलॉय मॉडल है। और ये आप देख सकते हो यार आगे की ग्रिल कितनी बढ़िया है। ऐसी ग्रिल जो विंटेज कार आती थी, एक रोल्स रॉयस की और दूसरा बीएमडब्ल्यू वाले बनाते थे ऐसी विंटेज कार जिनके के अंदर ऐसी ही हेडलाइट्स आपको देखने के लिए मिलती थी। ऊपर से जो है नीचे की तरफ आता है जो काफी ज्यादा अच्छा है। इसके अंदर आपको एक असली वाला स्टीयरिंग व्हील देखने के लिए मिलता है जिसकी शाइन भी काफी ज्यादा अच्छी है और इसका इंटीरियर बिल्कुल हूबहू असली वाला ही बना रखा है। और आप इसकी फिनिशिंग वगैरह देखोगे तो वो भी एकदम टॉप नॉच वाली बना रखी है। क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है और इसके गेट भी बंद हो जाते हैं और खुल भी जाते हैं। और ये जो है सिर्फ एक ही बार पीछे करना होता है क्योंकि इसको बोला जाता है पुल बैक कार। और जैसे आप इसको छोड़ोगे तो ये देखो मतलब एक ही बार में इतनी तेज की दौड़ पड़ती है। अगर आप इसको फर्श पे चलाओगे तो और भी ज्यादा अच्छे से चलते हैं फ्लोर पे। तो तो भाई ये जो है मुझे काफी ज्यादा पसंद आती है। और सेम एज इट इज मेरे को ये ऑरेंज कलर भी इसका काफी ज्यादा अच्छा लगा। और इसका ये लुक देखो यार, जैसे माइकल जैक्सन की कार होती थी ना, सेम ये वही वाली कार है। इंटीरियर वगैरह हर एक एक चीज जो है इसकी डिटेलिंग मुझे बहुत ज्यादा ललचाती है। और स्पीड जो है इसके अंदर भी आपको काफी ज्यादा देखने के लिए मिलती है। तो आपके पास जब ये पहुंचेगी तो आप इसको जो है फ्लोर पे चलाना, आप काफी ज्यादा इसको इंजॉय करोगे। और इसके भी गेट प्रॉपर बंद भी होते हैं और खुलते भी हैं। तो इसको जो है आप देसी भाषा में एम्बेसडर कार बोल सकते हो, जो कि गजनी पिक्चर में एम्बेसडर कार दिखाई गई थी, सेम वही वाली। तो अगर आपको भी ये बहुत ज्यादा पसंद आए तो आपको लिखना अपना नाम, उसके आगे वाव लिख देना और उसके आगे लिख देना एम्बेसडर कार, ताकि मैं जो आपको ये दोनों की दोनों कार गिव अवे कर सकूं। अब इसको रखते हैं इसकी जगह पर और मैं आपको दिखाता हूं जोमेटो राइड वाला एक प्यारा सा स्कूटर। और ये स्कूटी जो है काफी ज्यादा बढ़िया है क्योंकि ये लवली लाइन की तरफ से आती है और ये भी पूरी मेटल की है। और इसकी जो स्पीड है वो भी देखो काफी अच्छी है। इसको पता है ben 10 चलाता है किराए पे लेके, ये देखो है ना कितना बढ़िया। इसका रेंट लगता है सिर्फ पाँच रुपये पर घंटे के हिसाब से, और ben 10 हमारे को दस रुपये देके जाता है क्योंकि वो दो घंटे तक इसको आराम से नॉन स्टॉप चलाता है। इसके अंदर वैसे बर्गर है, पिज्ज़ा है, फ्रेंच फ्राइज है, पेप्सी है, मोमोज है, हर एक वो चीज़ है जो बच्चों को काफ़ी ज़्यादा ललचाती है। और इसके अंदर ग्रीन वेजिटेबल्स भी है। और ये देखो इसके अंदर स्टीयरिंग व्हील है, ब्रेक का सिस्टम है, हेडलाइट दे रखी है और ये भाई मुड़ता भी है। ये देखो ये लेफ्ट राइट होता है प्रॉपर, जो काफ़ी ज़्यादा मजा आता है इसको देख करके। और ये पता है थ्री सिक्सटी डिग्री नाश्ता भी है। तो यार एक ना मैं लाइव डेमो तुम्हें इसका दे ही देता हूँ, आ जाओ मेरे साथ।
भाई ben 10 जो है अब अपनी ड्यूटी पर निकलने वाला है, क्योंकि भाई वो जो है भाई पिज्जा डिलीवर करने वाला है, बर्गर डिलीवर करने वाला है और फ्रेंच फ्राइज और पेप्सी वगैरह डिलीवर करने वाला है। ये देखो भाई कितनी तेजी से भागा है, ओ भाई रे, एक राउंड और बनता है। ओह माय गॉड, वाओ।
यार एक छोटा सा राउंड था लेकिन यार ये रुक नहीं रही थी, पता है इसको हल्का सा पुल करोगे ना तो ऑटोमेटिक आगे जाती है। और इसकी जो यार एक बार ये देखो ये देख के ना मैं काफ़ी ज़्यादा शौक हुआ कि इन्होंने डिटेलिंग कितनी प्यारी करी है। मतलब इनको पता है कि हाँ ये आगे से इतना होता है और ये पीछे की तरफ जाते जाते इसकी लेंथ कितनी बढ़ जाती है। तो ये जो है इन्होंने मेटल का स्कूटर बनाया और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बनाया, तो मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और आपको भी पसंद आया तो आपको लिखना अपना नाम, उसके आगे वॉल लिख देना और उसके आगे लिख देना स्कूटर, ताकि मैं जो आपको ये वाला स्कूटर गिव अवे कर सकूँ। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। के लिए दिखाने वाला हूँ और शुरू करने वाला हूँ एवेंजर का मेटल का डाईकास्ट कलेक्शन। तो ये जो है ये है डाईकास्ट कार, जो कि आप ये देख सकते हो, ये ब्लैक वाली बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही है। आपको मैं बता दूं ये जो है ब्लैक विडो वाली कार जो बहुत ज्यादा प्रीमियम लगती है। और ये वाली जो आप देखोगे तो मैं सच बताऊं तो ये काफी ज्यादा लोगों को नहीं पता होगी, मैं गारंटी से कह रहा हूं, क्योंकि उसमें से सौ में से सिर्फ दो ही लोग हैं जिनको ये पता है, एक मैं और दूसरे आप। <laughs> मजाक कर रहा था। तो ये वाली जो कार है ये है हमारे एक्समैन भैया की, यानी कि जैकमैन वाली वोल्वरिन की, जो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है यार। इसका ये जो येलो वाला पोर्शन है ना, यही देख लेना और ये देख लेना स्पाइक्स, इससे आप डिजाइन का अंदाजा लगा लोगे कि हाँ भाई ये वाकई में एक्समैन की कार है, जो काफी ज्यादा सुपीरियर दिखती है। इसके बाद मैं आपको दिखाने वाला हूं हमारे कैप्टन अमेरिका की आने वाली कार, जिसके की आगे जो ग्लास बना हुआ है उसका जो डिजाइन है वो उसके एकदम फेस मास्क जैसा ही है और आगे शील्ड बनी हुई है और इसके ऊपर एवेंजर का लोगो भी बना हुआ है, क्योंकि भाई एवेंजर का कैप्टन जो है एक ही है, वो है कैप्टन अमेरिका। ये भी डाईकास्ट कार है जो काफी ज्यादा प्यारी है। इसके बाद मैं आपको दिखाने वाला हूँ हमारे टोनी स्टार्क वाले भैया की कार, जो कि आयरन मैन की कार है। ये इसके आपको हेलमेट के डिजाइन से पता चल गया होगा, जो कि इन्होंने इसका कांच बना रखा है। ये देखो कितनी प्यारी है, ये भी प्रॉपर मेटल के, इसके अंदर बूस्टर भी दे रखे हैं और प्लस में ये एंटमैन की कार जो कि काफी ज्यादा सुंदर है। तो आप ये देख सकते हो इन्होंने ना जो हेलमेट के डिजाइन होते हैं उसी डिजाइन को इन्होंने इसके कांच का जो डिजाइन बनाया गया है इसी से, ताकि पता चल जाए कि उन्हीं की कार है। तो ये काफी ज्यादा सुपर है। और हमारी लास्ट वाली स्पाइडरमैन की कार, पीटर पार्कर भैया को हम कैसे भूल सकते हैं, इन्होंने तो भाई साहब फार्मूला वन वाली कार लिया जो ये वाली है, बिल्कुल नीचे धसी हुई। तो ये देखो इस पर स्पाइडर का लोगो बना हुआ है और पीछे की तरफ वेब बनी हुई है और ये स्पाइडर का कांच बना हुआ है। तो ये भाई मुझे बहुत ज्यादा इंसेन लगी, नेक्स्ट लेवल कार है ये। और ये देखो उंगली जैसे मैं पास में लेके जाता हूँ तो इस तरीके से ना जलता भी है। ये देखो रेड रेड कलर का ये हो रहा है ना थोड़ा थोड़ा, तो ये काफी ज्यादा मुझे इंटरेस्टिंग लगी। तो ये थी पूरी की पूरी छह कार जो कि मार्वल सीरीज की थी, डाईकास्ट कार प्रॉपर मेटल की। अगर आपको इन छह कार में से जोन सी भी कार पसंद आई हो या आपको ये छह का छह सेट पसंद आया हो तो आपको लिखना है एवेंजर्स कार, ताकि मैं जो आपको एवेंजर का पूरा पूरा कलेक्शन गिव अवे कर सकूं। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर, अपनी क्लास और अपना नाम लिखना मत भूलना और उसके आगे वाव जरूर लगाना। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। तो अब हम जल्दी से लेने वाले हमारा रोड रोलर जो काफी ज्यादा प्यारा, और ये आप देख सकते हो इसके अंदर मैंने क्ले भी फंसाई है ये दिखाने के लिए कि जो इसकी स्प्रिंग है ये काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है। ये देखो इसके मैंने काफ़ी ज़्यादा टेस्ट भी करा था। तो ये देखो हाथ से ये इतनी तेज़ भाग रहा है कि रुकने का नाम नहीं लेता। तो सोचो एक बार के प्रेस पे कितनी तेज़ जाएगा। और ये जो रोलर है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो हमने जेसीबी मशीन वगैरह हमने आपको सब दिखाई, आज बारी है रोड रोलर की। तो ये इस तरीके से दबाने से नीचे जाता है और जब इसको आप जैसे करके छोड़ोगे तो ये कुछ इस तरीके से ऑटोमेटिक भागने लगता है। अगर फ्लोर पे इसको चलाओगे तो ये और भी ज़्यादा तरीके से भागता है और इसका रोलर भी काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगता है चलता हुआ। तो अगर आपको भी भाई जेसीबी मशीन के साथ साथ अगर आपको हमारा ये वाला रोड रोलर पसंद आया तो आपको लिखना अपना नाम, उसके आगे वाह लिख देना, उसके आगे लिख देना रोलर, ताकि मैं जो आपको इसको गिव अवे कर सकूँ। और ये रोड रोलर काफ़ी अच्छा है, तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। और ये हमारी भाई साहब Spinner जो कि स्टील के कंचों के साथ आते हैं, इसमें 16 कंचे ऊपर लगे हुए हैं और इसके अंदर 8 से 15 कंचे अंदर लगे होते हैं जो बहुत ज़्यादा पतले होते हैं। और इसकी स्पीड काफ़ी तेज है क्योंकि यार ये रुकता ही नहीं है। तो ये आप देख सकते हो कितना तगड़ा ये अभी तक घूम रहा है और इसका साउंड भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और प्लस में ये प्लास्टिक का नहीं है, ना ही ये किसी फाइबर का बना हुआ है, ये है प्रॉपर मेटल का, क्योंकि मुझे मेटल वाले काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अरे रुको, तो अगर आपको Spinner भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं तो अपना नाम और वाव लिख देना और उसके आगे लिख देना मेटल का Spinner, ताकि मैं जो आपको इसको गिव अवे कर सकूँ। तो अब बारी आती है उन दस नहीं बल्कि पंद्रह लोगों को शाउट आउट देने की, जिनमें से किसी दो लोगों को मिलने वाला आईफोन फिफ्टीन प्रो मैक्स दो सौ छप्पन जीबी, two fifty six GB. तो ये है वो पंद्रह नाम: शिवा, गुरजीत सिंह, राजकुमार, अभी, राजू, मोहन सिंह, तौसीफ, उस्मान अली, आयुष कुमार, निखिल, शेख, अयान, कौशल, सिमर, अवी राणा और फजल। तो आज किसी पंद्रह में से दो लोगों को मिलने वाला है आईफोन टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला आईफोन फिफ्टीन प्रो मैक्स। और ये आता है टाइटेनियम कलर में, जो कि मैंने अभी आपको दिखाया भी था। ये आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सुंदर है और काफ़ी ज़्यादा प्यारा और एलिगेंट है। और इसके अंदर स्लाइडर बटन नहीं आता, इसके अंदर अब आता है अलर्ट बटन, जो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो ये था आज का अल्टीमेट कलेक्शन, जिसमें कुछ थे छोटे टॉयज, कुछ थे काफ़ी बड़े टॉयज, कुछ थे बिल्कुल सस्ते टॉयज, तो कुछ थे काफ़ी ज़्यादा वाले एक्सपेंसिव टॉयज। तो अगर अभी तक आप लोग हमारे चैनल पर नहीं तो चैनल को कीजिए लाइक। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।